So hello friends, welcome to learn services, this is Ram Soni. आज हम डिस्कस कर रहे हैं MPPSC 2021 Forest Services के फाइनल रिजल्ट के बारे में। आज mppsc ने Forest Services 2021 का फाइनल रिजल्ट जारी किया है। इसमें देखिए दो प्रकार की पोस्ट थी, दो बल्कि नहीं तीन प्रकार की पोस्ट थी। एक था वन क्षेत्रपाल, एक था परियोजना क्षेत्रपाल और एक था असिस्टेंट कंजर्वेटर फॉरेस्ट बोलते हैं। ये पोस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होती है, सहायक वन संरक्षक। तो यहाँ पे इनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। सहायक वन संरक्षक की पोस्ट इसलिए भी इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि इनका ग्रेड पे चौवन सौ ग्रेड पे होता है और बाकी जो पोस्ट हम दिखा रहे हैं वन क्षेत्रपाल और परियोजना क्षेत्रपाल, इनकी जो पे स्केल होती है वो नायब तहसीलदार जैसी होती है। नाउ आइए डिस्कस करते हैं इसमें कि इसमें दो चीज़ें डिस्कस करेंगे हम लोग, टॉपर्स के नंबर कितने आए और साथ में ये भी डिस्कस करेंगे कि कैटेगरी वाइज कट ऑफ कितना गया, जिससे आपको लगभग आइडिया मिल जाएगी कि फ्यूचर में जो एग्जाम आप देंगे mains के, तो उसमें आपको पता चलेगा कि इतने नंबर आपको लगभग लगभग लाने होंगे जिससे आप सिलेक्शन के नज़दीक पहुँच सकते हैं। हालाँकि year wise cut off vary करता है, बिकॉज किसी साल नंबर ऑफ पोस्ट कम होती हैं, किसी साल ज़्यादा होती हैं, तो उससे वेरिएशन आता है। लेकिन फिर भी यदि इनको डिस्कस किया जाए, इनको समझने का हम प्रयास करें, तो एक लगभग इंसाइट मिल जाती है, जानकारी मिल जाती है किस रेंज में आपको नंबर लाने होंगे। तो यहाँ पे पहले हम डिस्कस करते हैं ये रेंजर वाले मार्क्स जो हैं वन क्षेत्रपाल और परियोजना क्षेत्रपाल के, फिर बाद में कंजर्वेटर फॉरेस्ट के बारे में डिस्कस किया जाएगा। तो यहाँ पे टॉपर्स के नाम यहाँ लिखे हुए हैं इस लिस्ट में, और साथ में ही एक और लिस्ट आई है ऑब्टेन मार्क्स की। तो इसमें बताया गया है कि इसको कितने नंबर मिले हैं, तो हमने दोनों को कंपाइल कर दिया है और यहाँ पे मार्क्स आपके सामने लिखे गए हैं। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए हमारा जो फॉरेस्ट सर्विस का पैटर्न कैसा होता है, प्रीलिम्स होता है, mains होता है, फिर इंटरव्यू होता है। तो प्रीलिम्स में क्या होता है, प्रीलिम्स में जीएस और सी सेट, जैसे सिविल सर्विस का एग्जाम होता है तो जीएस और सी सेट दो एग्जाम होते हैं। तो सिविल सर्विसेज में सिर्फ जीएस के मार्क्स के हिसाब से कट ऑफ डिक्लेयर होता है, लेकिन Forest Services का जो प्रीलिम्स होता है उसमें जीएस और सी सेट दोनों के मार्क्स सेट करके आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई होता है। तो पहला तो प्रीलिम्स स्टेज हो गया। mains की बात करें तो mains होता है आपका साढ़े चार सौ नंबर का। कितने नंबर का? साढ़े चार सौ नंबर का। अब इस साढ़े चार सौ नंबर में क्या होता है, एक सौ पचास नंबर का फिर आपका जीएस होता है, फिर इसके बाद तीन सौ नंबर का इसमें एक प्रॉपर syllabus होता है जिसमें फॉरेस्ट्री की चार यूनिट होती है, फिर आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो सारा पढ़ना पड़ता है, इन्वायरमेंट पढ़ना होता है, ये सारे टॉपिक्स होते हैं कुल मिला के। तो देखा जाए तो ये साढ़े चार सौ नंबर का mains होता है। इसके बाद यहाँ पर पचास नंबर का इंटरव्यू भी होता है। तो ये जो आपको लिस्ट दिख रही है ये इस mains के और इंटरव्यू के मार्क्स, मतलब टोटल कितने होते हैं, पाँच सौ नंबर का हो जाएगा। पाँच सौ में कितने नंबर मिले उसके हिसाब से आपका सिलेक्शन लिस्ट में नाम रहेगा, उसके हिसाब से आपकी रैंक आएगी। तो आइए देखते हैं बेसिकली किसको कितना मिला। तो राजुल गुप्ता की बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे, मैं आपको दिखाना चाहता हूं ये कैसा हो गया। फिर यहाँ पे पूर्णांक साढ़े चार सौ का रिटर्न हो गया, फिर इसके बाद पचास नंबर का इंटरव्यू और फिर ये हो गया पाँच सौ नंबर का।
तो यहाँ पे टॉप में रहे हैं रेंजर वाली उसमें वैकेंसी में। अब देखो दो प्रकार के रेंजर है, एक वन क्षेत्रपाल है, फॉरेस्ट रेंजर है, और एक परियोजना क्षेत्रपाल है। तभी हम वन क्षेत्रपाल का डिस्कस कर रहे हैं। तो वन क्षेत्रपाल में वैकेंसीज आप देख लो, अनारक्षित की कोई वैकेंसी नहीं थी, अनुसूचित जाति मतलब शेड्यूल कास्ट की छह वैकेंसी, जनजाति की सात वैकेंसी, अन्य पिछड़ा वर्ग की बारह वैकेंसी थी, ईडब्ल्यूएस की चार वैकेंसी, कुल मिला के उनतीस वैकेंसीज यहाँ पर थी। अब यहाँ पे टॉपर्स की बात करें तो टॉपर्स के नंबर कितने आए, तो पहले टॉप में ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं, 326 नंबर इनके पहले मेंस में रहे, मतलब रिटर्न में रहे, और 35 नंबर इंटरव्यू में, 361 नंबर लेकर उन्होंने फर्स्ट रैंक स्कोर किया है किसमें, फॉरेस्ट रेंजर वाले में। फिर यहाँ पर योगेश कुर्मी है, 318 नंबर इनको रिटर्न मिले हैं, 41 नंबर इंटरव्यू मिले हैं, तीन सौ उनसठ नंबर लेकर उन्होंने सेकंड रैंक स्कोर की है। कपिल गुर्जर के थर्ड रैंक है, 315 नंबर रिटर्न मिले हैं, 42 नंबर इंटरव्यू में, तीन सौ सत्तावन नंबर मिले हैं, मतलब काफी अच्छे नंबर मिले। देखा है तो इंटरव्यू में 50 से 42 नंबर मिले हैं, दैट्स प्रीटी गुड वन। अब यहाँ पे हम सीधे जाते हैं कट ऑफ कितना गया है, कट ऑफ वाले कैंडिडेट का देखते हैं। तो ओबीसी में सबसे कम नंबर पाए हैं रुद्र प्रताप सिंह गुर्जर ने, तो इनको मिले हैं 311 नंबर मेन से मिले हैं, 29 नंबर मिले हैं इंटरव्यू में, 340 नंबर मिले हैं इनको टोटल। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ओबीसी में सबसे कम नंबर पे सिलेक्शन इतने नंबर पे हुआ है। इसके बाद हम बात करें ईडब्ल्यूएस का, ईडब्ल्यूएस कट ऑफ ओबीसी से कम गया है, 316 नंबर मेन से मिले हैं, 21 नंबर इंटरव्यू में, तीन सौ सैंतीस नंबर पाए हैं प्रियंक तिवारी ने। किसने? प्रियंक तिवारी ने। ईडब्ल्यूएस में सबसे कम नंबर इनके रहे हैं। फिर यहाँ पे बाकियों का भी देख लेते हैं। यहाँ पर शेड्यूल कास्ट की बात करें, शेड्यूल कास्ट में सबसे कम नंबर पाए हैं धर्म सिंह ने, दो सौ बयासी नंबर मेन से मिले हैं, 25 नंबर इंटरव्यू में, 307 नंबर मिले हैं टोटल। फिर इसके बाद शेड्यूल ट्राइब की यदि हम बात करें, शेड्यूल ट्राइब में सबसे लोवेस्ट रैंक लगी है उमेश कुमार पनका की, दो सौ इकहत्तर नंबर इनको मेन से मिले हैं, 32 नंबर इंटरव्यू मिले हैं, 303 नंबर टोटल मिले हैं। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं फॉरेस्ट रेंजर में कट ऑफ किस रेंज में गई है, एक लगभग आइडिया आपको मिल गई होगी। लेकिन हाँ, यदि आपसे पूछा जाए कि भाई कितने नंबर टारगेट करना चाहिए, तो भाई मैं ये कहूँगा साढ़े चार सौ में आपका जो टारगेट है वो 320 के आसपास होना चाहिए, क्योंकि आप टारगेट लगभग उस रेंज में बनाओगे तब जाके आप घटते घटते 310 तक पहुंचोगे, है ना। हालाँकि 310 पे सिलेक्शन होगा नहीं, बट फिर भी हम मान सकते हैं कि लगभग यदि आपका मेंस में 320 330 के आसपास में है तो योर चांसेस प्रीटी गुड। और इंटरव्यू में भी आपको लगभग 30 से 35 नंबर के आसपास नंबर स्कोर हो जाते हैं, बिकॉज 42 नंबर हर किसी को मिले ऐसा जरूरी नहीं है, है ना। तो 30 से 35 नंबर स्कोर हो जाते हैं तो आपके सिलेक्शन के चांसेस काफ़ी अच्छे होंगे, है ना। नाउ यहाँ पे अब दूसरी लिस्ट यहाँ पे आई है, इसका नाम है परियोजना क्षेत्रपाल। परियोजना क्षेत्रपाल में 5 वैकेंसी अनरिजर्व की थी, अनुसूचित जाति की 2 वैकेंसी, अनुसूचित जनजाति की 3 वैकेंसी, अन्य पिछड़ा वर्ग की 2, ईडब्ल्यूएस की 1, कुल 13 वैकेंसी यहाँ पे है। यहाँ पर टॉप किया है सुमित गुप्ता ने, 306 नंबर इनको मेन से मिले हैं, 41 नंबर मिले हैं इंटरव्यू में, तीन सौ सैंतालीस नंबर के साथ इनकी फर्स्ट रैंक लगी है। जबकि वन क्षेत्रपाल में कितने नंबर गए थे, 361 नंबर, वन क्षेत्रपाल में 361 नंबर पर फर्स्ट रैंक लगी थी, जबकि परियोजना क्षेत्रपाल में तीन सौ सैंतालीस पे फर्स्ट रैंक लगी है। फिर है अरुण शर्मा, तीन सौ सोलह नंबर इनको मेंस से मिले हैं, पच्चीस नंबर इंटरव्यू मिले हैं, तीन सौ इकतालीस नंबर मिले हैं। अमन यादव की थर्ड रैंक है, तीन सौ बाईस नंबर मेंस में है, सोलह नंबर इंटरव्यू में, तीन सौ अड़तीस नंबर मिले हैं। मतलब इनको मेंस में तो ठीक है नंबर मिले हैं, लेकिन इंटरव्यू में सोलह नंबर केवल मिले हैं and because of that thing इनके नंबर काफ़ी कम हो गए, लेकिन फिर भी he got the third rank, तीन सौ अड़तीस नंबर मिले हैं। उसके बाद ओबीसी में सबसे कम नंबर मिले हैं चंद्र मोहन धाकड़ को, तीन सौ आठ नंबर मिले इनको मेंस में, तीस नंबर इंटरव्यू में तीन सौ अड़तीस नंबर मिले हैं ना। तो ये है basically OBC cut off. Now यहाँ पर बाकी कैटेगरीज की बात करें, ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ कितना गया है, तीन सौ नंबर मिले हैं कुलदीप ठाकुर को और पैंतीस नंबर इंटरव्यू मिले हैं, तीन सौ पैंतीस नंबर मिले हैं, तीन सौ पैंतीस नंबर कट ऑफ गया ईडब्ल्यूएस का। अनरिजर्व कट ऑफ सरप्राइजिंगली जो है वो काफी नीचे चला गया है, मतलब इस बार कट ऑफ अनरिजर्व का देखा जाए तो ओबीसी से भी नीचे है, ईडब्ल्यूएस से भी नीचे है। तीन सौ नौ नंबर मिले हैं इनको देवांशु शर्मा को मेंस में, बाईस नंबर इंटरव्यू मिले हैं, तीन सौ इकतीस, इकतीस नंबर मिले हैं। शेड्यूल कास्ट का जो कट ऑफ है वो गया है तीन सौ नंबर, दो सौ पचहत्तर नंबर मेंस में, पच्चीस नंबर इंटरव्यू में नमित कुमार गेडाम। और शेड्यूल ट्राइब का जो कट ऑफ है वो गया है दो सौ निन्यानवे नंबर, दो सौ इक्यासी नंबर मिले हैं मेंस में, अठारह नंबर मिले हैं इंटरव्यू में, दो सौ निन्यानवे नंबर हो गए गौरव चौहान के। तो ये एक सरप्राइजिंग है इसमें कि यहाँ पे अनरिजर्व का जो कट ऑफ है वो इस बार एडब्ल्यूएस और ओबीसी दोनों से नीचे चला गया है। इसकी वजह क्या है? अब देखो दो वजहें हो सक, दो क्या एक ही वजह हो सकती है। वजह ये हो सकती है कि यदि किसी कैंडिडेट का प्रीलिम्स में नंबर कम रहा होगा, उन्होंने प्रीलिम्स में S C S T OBC cut off का इस्तेमाल किया होगा, तो उस कंडीशन में जैसे ओबीसी एडब्ल्यूएस कट ऑफ का इस्तेमाल किया होगा, तो उस कंडीशन में बेसिकली ऐसा होता है कि फिर उनको उसी सीट, वही सीट अलॉट की जाती है। मेंस और इंटरव्यू में चाहे कितने भी नंबर आप ले आओ, लेकिन आपको सीट उसी कैटेगरी की मिलती है। यदि आपने एक बार आपने कैटेगरी का इस्तेमाल कर लिया, मतलब आपको फिर कैटेगरी की सीट ही अलॉट होती है। सेकंड चीज़ ये है कि यदि आपने इनकेस आपकी एज ओवर रही हो अनरिजर्व के हिसाब से, तो उस कंडीशन में यदि आपने कैटेगरी में एज का बेनिफिट ले लिया तो फिर आपको कैटेगरी की सीट ही मिलती है। तो ये रीज़न हो सकता है कि अनरिजर्व कट ऑफ जो है वो E W S O B C से कम रहा है, लेकिन ये तो हालांकि क्लेरिफाई MPPSC करेगी तो ही पता चलेगा, बट एनीवे दैट्स फाइन। तो ये रहा हमारा कट ऑफ किसके लिए, प्रोजेक्ट जो परियोजना क्षेत्रपाल है, मतलब परियोजना जो रेंजर है उसके कट ऑफ कितने रहे, ये हमने डिस्कस किया। ना अब एक लिस्ट हमारे सामने है असिस्टेंट कंजर्वेटर फॉरेस्ट की, ये भी रिजल्ट हमारे सामने है, जो कि एक चौवन सौ ग्रेड पे की होती है। एसडीएम का जो आई मीन पे स्केल होता है वही सेम पे स्केल होता है और काफ़ी अच्छी पोस्ट होती है। इनका कट ऑफ देख लेते हैं। तो यहाँ पे देवेंद्र सिंह पटेल हैं जिनकी फर्स्ट रैंक लगी है, तीन सौ पैंतीस नंबर मिले हैं इनको मेंस में, चौंतीस नंबर मिले हैं इंटरव्यू में। देखो यहाँ पर पोस्ट में कोई वेरिएशन होता नहीं है, वही सेम सेम चलता है, बस फर्क ये होता है कि यहाँ पर जिनके नंबर ज़्यादा होते हैं तो उनको यहाँ पे जगह मिल जाती है ना।
असिस्टेंट कंजर्वेटर फॉरेस्ट में 450 नंबर का मेंस, 50 नंबर का इंटरव्यू और 500 नंबर का टोटल हो गया। हाँ, कई बार ऐसा होता है असिस्टेंट कंजर्वेटर फॉरेस्ट का जो एज कट ऑफ होता है वो ज़्यादा होता है, तो कई बार कैंडिडेट्स को उसका बेनिफिट मिल जाता है। तो कुछ कैंडिडेट्स रेंजर के लिए एलिजिबल नहीं होते बिकॉज ऑफ द एज, है ना। तो देवेंद्र सिंह पटेल की बात करें, 335 नंबर मिले हैं इनको मेंस में, 34 नंबर इंटरव्यू में, तीन सौ उनहत्तर नंबर मिले हैं टोटल। अंकित संत की बात करें, अब देखो यहाँ पे केवल 7 वैकेंसी थी, अनरिजर्व की 3 वैकेंसी, एक वैकेंसी थी यहाँ पे आप देखोगे, एक वैकेंसी शेड्यूल कास्ट की, 2 वैकेंसी शेड्यूल ट्राइब की, एक वैकेंसी ओबीसी की, है ना। तो यहाँ पे अनरिजर्व की जो पहली सीट है उसको देवेंद्र सिंह पटेल ने लिया तीन सौ उनहत्तर नंबर के साथ में। अंकित संत की बात करें, ओबीसी की सीट, अब एक ही सीट ओबीसी की थी तो ओबीसी में इन्होंने तीन सौ चौंसठ नंबर के साथ ओबीसी की सीट पिक किया। फिर अभिषेक की बात करें, इनकी शेड्यूल कास्ट में लोवेस्ट रैंक है, 332 नंबर इनको मेन से मिले हैं, दो सत्ताईस नंबर इंटरव्यू में तीन सौ उनसठ नंबर मिले हैं। और सचिन रघुवंशी की बात करें, 312 नंबर मिले हैं इनको। अब यहाँ पे इस लिस्ट के हिसाब से देखो तो शेड्यूल कास्ट का जो कट ऑफ है वो अनरिजर्व कट ऑफ से ऊपर चला गया है। 312 नंबर जो है मेंस में सचिन रघुवंशी के हैं और 40 नंबर इंटरव्यू में है, तीन सौ बावन नंबर इनको मिले हैं। ये अनरिजर्व से हैं तो लोएस्ट नंबर अनरिजर्व का तीन सौ बावन गया है, जबकि शेड्यूल कास्ट का जो गया है तीन सौ उनसठ नंबर। मयंक निंगवाल हैं, फिर अंकित चौहान है, दो सौ इक्यानवे नंबर, 24 नंबर, 315 हो गए शेड्यूल ट्राइब में। तो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे असिस्टेंट कंजर्वेटर फॉरेस्ट में शेड्यूल कास्ट का जो कट ऑफ है, ओबीसी का जो कट ऑफ है, वो अनरिजर्व के कट ऑफ से ऊपर चला गया है। And that is little bit surprising, but वही मैंने बताया कि हो सकता है प्रीलिम्स में यदि आपने कट ऑफ का इस्तेमाल कर लिया है तो उस कंडीशन में फिर कट ऑफ यहाँ पे जाता है। हालांकि इसका क्लियरिटी तो तभी पता चलेगी जब यूपीएससी mppsc क्लियर करेगा, चूंकि mppsc का बीते कुछ दिनों से आंख में चोली खेलने का सिस्टम रहा है, बिकॉज उन्होंने रोस्टर प्रणाली भी लगाई है छुप छुप के, और mppsc के ऑफिस में जब कॉल किया हम लोगों ने कि ये क्या सिस्टम है, ये वेरिएशन क्यों आ रहा है, तो उन्होंने क्लैरिफाई नहीं किया। तो यहाँ पर mppsc खुद ही क्लैरिफाई करे तो ज़्यादा सही बनता है। बट एनीवे जो हमारा आई मीन स्पेकुलेशन है कि ऐसा हो सकता है तो उसको हमने बता दिया। तेरा डिस्कशन हमारे इस टॉपिक में, और डिस्कशन को मैं इस वाइंड अप करते हैं। आपके ओपिनियन क्या है आप नीचे कमेंट करके बताएं। मुलाकात करते हैं फिर, तब तक के लिए bye and take care. That's all, thank you.